Hello everyone, welcome again to Hiral's Homespun Tales. आज हम बनाएंगे vegetable dum biryani, जिसे घर पर बनाना बहुत ही इजी है और ये बहुत ही tasty भी बनती है। मैंने लिया है 1 cup बासमती चावल, जिसे मैंने 2-3 बार अच्छे से धो लिया है और इसमें अब हम पानी डालकर इसे आधे घंटे तक भिगोकर रख देंगे साइड पर। अब Marination के लिए हम लेंगे 1 cup दही और इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके साथ ही हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, biryani मसाला, आप किसी भी ब्रांड का biryani मसाला ले सकते हैं। ये है हल्दी पाउडर। साथ ही हम डालेंगे धनिया जीरा पाउडर, स्वादानुसार नमक डालेंगे और इन सभी Ingredients को अच्छे से विस्क कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और इस Marination में हम डालेंगे कटे हुए वेजिटेबल्स, जिसमें मैंने लिए हैं आलू, बीन्स, कैरेट और कॉलीफ्लावर। तो इसे अच्छे से मिक्स करके साइड पर रख देंगे आधे घंटे के लिए। अब एक कढ़ाई में हम लेंगे तकरीबन 1 cup तेल और जैसे ये गर्म हो जाए इसमें हम Onions यानी प्याज को तल लेंगे जब तक कि ये सुनहरा कलर का ना हो जाए। तो हम बिरिस्ता बना रहे हैं तो इसे मीडियम फ्लेम पर हम इसे चलाते रहेंगे और जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए तब तक फ्राई करेंगे। तो ये देखिए गोल्डन कलर के हो गए हैं प्याज, तो इन्हें हम इस स्टेज पर निकाल लेंगे। तो ये जैसे ही गोल्डन होने लगेंगे हम इन्हें निकाल लेंगे, क्योंकि ये गर्म ही रहते हैं तो गर्म रहते ही ये और थोड़े से डार्क ब्राउन कलर के हो जाएंगे। तो हमारा बिरिस्ता रेडी है। अब मैंने पानी उबालने रख दिया है, इसमें हम डालेंगे तेज पत्ता, दालचीनी, काली इलायची, 2 छोटी इलायची और 4 लौंग। तो इन खड़े मसालों के साथ जैसे ही पानी उबल जाए इसमें हम डालेंगे आधे घंटे से भिगोए हुए बासमती चावल। तो हम सारे चावल इसमें डाल देंगे और स्वादानुसार नमक डालेंगे। तो एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे जब तक कि ये 80% कुक ना हो जाए। अब एक कढ़ाई में हम लेंगे तेल, ये वही तेल है जिसमें हमने प्याज को तला था, और साथ ही हम लेंगे 2 tbsp Ghee. तो जैसे ही घी पिघल जाए और तेल और घी गर्म हो जाए इसमें हम डालेंगे जीरा। जैसे ही जीरा स्प्लटर हो जाए इसमें हम डालेंगे Ginger Garlic paste तकरीबन 1 चम्मच। अब इसमें हम डालेंगे एक हरी मिर्च 4 टुकड़ों में कटी हुई। तीखापन आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस वक्त गैस की फ्लेम मीडियम है और इसमें हम डालेंगे कटा हुआ प्याज। तो प्याज को हम तब तक सौते करेंगे जब तक कि इनका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। साथ ही हम चावल पर भी नज़र रखेंगे।
तो अब देखिए प्याज का कलर चेंज होने लगा है। तब इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर और टमाटर को हम तब तक पका लेंगे जब तक कि ये गल न जाए। हमें टमाटर को सॉफ्ट और मशी कर लेना है। तो गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे पकने देंगे। इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक और चावल चेक कर लेते हैं। तो देखिए चावल ऑलमोस्ट पक गए हैं, 80% कुक हो गए हैं। तो इस स्टेज पर गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम स्ट्रेन कर लेंगे। हम सारा पानी स्ट्रेन कर लेंगे और खड़े मसाले के साथ ही हम चावल biryani में डालेंगे। अब इस तरफ टमाटर भी गल चुके हैं, तो इन्हें हल्का सा मैं मैश कर देती हूँ। ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे तकरीबन तीन चम्मच दही। Marination में तो हमने लिया ही है, लेकिन दही थोड़ा ज़्यादा हो तो biryani का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो इसे मिक्स कर लेंगे और ये जो मैरिनेटेड वेजिटेबल्स हैं हमारे, इसे भी हम ऐड कर लेंगे और एक बार सभी वेजिटेबल्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढककर पकाएंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर। अब हम लेंगे चार चम्मच गरम दूध और इसमें हम डालेंगे केसर और इसे अच्छे से घोलकर साइड पर रख देंगे ताकि अच्छे से घुल जाए। अब वेजिटेबल्स हमारे पक गए हैं, तो इन्हें मैंने चार से पाँच मिनट के लिए पकाया है। अब इसमें हम डालेंगे उबले हुए मटर तकरीबन आधा कप और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर इस स्टेज पर आपको मॉइस्चर कम लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए, क्योंकि हमें ग्रेवी जैसा चाहिए ताकि जब इसमें हम चावल डालें तो चावल जो है वो जले नहीं। तो इसमें से मैं दो तीन बड़े चम्मच वेजिटेबल्स निकाल रही हूँ और इसमें हम डालेंगे राइस। तो इसे हम इस तरह से हल्का सा फैला देंगे और इसकी हम लेयरिंग करेंगे। तो हमें राइस को ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे फैलाना है। इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। अब वेजिटेबल्स के ऊपर हमने राइस डाला है। अब इस पर हम डालेंगे बिरिस्ता, पुदीना के पत्ते, हरा धनिया डालेंगे। और अब हम सेकेंड लेयरिंग करेंगे। तो और एक बार जो वेजिटेबल्स हमने अलग से निकाले थे उसे इस तरह से स्प्रेड कर देंगे ताकि हमें सब्जियों का स्वाद सब जगह अच्छे से आए। और एक बार राइस की लेयरिंग कर देंगे।
और खड़े मसालों को हम इसमें ऐसे ही रहने देंगे और इस राइस के लेयर को भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और एक बार बिरिस्ता डालेंगे, पुदीना के पत्ते और केसर वाला दूध हम इस पर स्प्रिंकल कर देंगे। तो इसे चारों ओर इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। और लास्टली इस पर हम डालेंगे हरा धनिया और इसे ढककर हम दम पर पकने देंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए। अगर आपकी कढ़ाई हैवी बॉटम ना हो तो आप इस तरह भी कर सकते हैं। एक तवा को रखकर इनडायरेक्ट हीट पर कढ़ाई को रखकर biryani को दम दे सकते हैं। तो हम बिल्कुल ही फ्लेम लो रखेंगे। तो जब तक दम पर biryani पकती है, हम फ्राई कर लेते हैं थोड़े से काजू। Cashews को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो Cashews फ्राई हो चुके हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। तो चलिए biryani चेक कर लेते हैं। तो मैंने 20 मिनट तक इन्हें दम पर पकने दिया है। तो एक फोर्क की मदद से हम थोड़ा सा राइस चेक कर लेते हैं। तो चावल जो है एकदम खिला खिला बना है और नीचे बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं है। चावल कम्प्लीटली पक गया है और एकदम biryani हमारी खिली खिली बनी है। तो चलिए इसे सर्व कर देते हैं। तो मैं इसे लेयर्स के साथ ही ऐसे ही सर्व कर रही हूँ, जैसे रेस्टोरेंट्स में यूजुअली सर्व किया जाता है। आप चाहें तो biryani को मिक्स करके भी सर्व कर सकते हैं। और लास्टली गार्निश कर देते हैं Cashews के साथ। तो रेडी है हमारी vegetable dum biryani. To give this easy and quick recipe a try and don't forget to share your comments. For more such recipes, subscribe to my channel.